Hello friends, how are you? Welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक पुरानी शर्ट से बहुत ही खूबसूरत लेडीज़ टॉप हम कैसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस पुरानी शर्ट से मैं बहुत ही आसान तरीके से लेडीज़ टॉप बनाना आपको बताऊंगी। ये पुरानी शर्ट है, ये लगभग डबल एक्सल साइज़ की ये शर्ट है। तो हमको क्या करना है कि ये जो पहला बटन है, हम सारे बटन्स को बंद कर लेंगे और ये जो पहला बटन है यहाँ पर हम एक मार्क कर लेंगे इस टाइप से। उसके बाद ये जो स्लीव्स की सिलाई दी हुई है, इससे एक इंच इधर ये हम यहाँ से नाप लेंगे। एक इंच पर हम एक निशान इधर लगा लेंगे और एक ही इंच पर हम एक निशान यहाँ भी लगा लेंगे। उसके बाद इस निशान को इस निशान से ऐसे गोलाई करते हुए हम नेक का शेप देंगे। ये आप देख सकते हैं इस टाइप से। ये फ्रेंड्स, इसी टाइप से इधर भी ये आप देख सकते हैं, इस टाइप से हम ये गोलाई दे देंगे। ये ये हमारी नेक हो गई। और हम चाहें तो इस पर ऐसे भी कटिंग कर सकते हैं और अगर हमको दिक्कत आए तो हम इसको ऐसे बराबर से फोल्ड करके इस टाइप से उसके बाद यहाँ से ऐसे कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये कटिंग मैंने कर दी है और उसके बाद ये जो यहाँ पॉकेट लगी हुई है इसको हम खोल देंगे और स्लीव्स में यहाँ पर मोड़कर सिलाई की हुई है तो इसको भी हम खोल देंगे जिससे स्लीव्स थोड़ी सी लंबी हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये पॉकेट मैंने निकाल दी है और ये स्लीव्स पर ये जो मोड़कर सिलाई की हुई थी इसको भी मैंने खोल दिया है जिससे स्लीव्स हमारी इतनी लंबी और हो गई है। ये हाफ स्लीव्स थी इसलिए मैंने ऐसा किया। और फ्रेंड्स, इस गले पर हमको क्या करना है कि इसको हमको ऐसे अंदर से इस टाइप से ऐसे मोड़ कर सिल लेना होगा। उसके बाद हम इस पर इलास्टिक लगाएंगे। तो ये मैंने इलास्टिक की कटिंग की है। इसकी कटिंग हम अपनी इच्छा मुताबिक जितना बड़ा हमको गला रखना हो, जैसे मैंने इतना बड़ा, ये आप देख सकते हैं इतना ये इलास्टिक कटिंग की है जिससे ये गला हमारा इतना छोटा हो जाएगा।
अगर आपको और डीप गला रखना है तो इसकी इलास्टिक की कटिंग हम थोड़ी और बड़ी इलास्टिक काट लेंगे और अगर और छोटा गला हमको बनाना है तो और छोटा हम इलास्टिक कट करेंगे। तो ये लगाने के बाद सिकुड़ कर हमारा गला जो है छोटा बन जाएगा। तो ये मैंने इलास्टिक की कटिंग ये अपने गले के मुताबिक कर ली है, जितना बड़ा गला हमको रखना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स हम बीच में भी इलास्टिक लगाएँगे। तो ये अपनी कमर से नाप के जितना टाइट हमको यहाँ पर पहनना हो तो उसी के अकॉर्डिंग ये इलास्टिक की कटिंग भी मैंने कर ली है। इसको भी आप अपनी कमर के मुताबिक कर सकती हैं, कम या ज़्यादा। तो मैंने इतना किया है तो ये कपड़ा सिकुड़ कर ये इतने में ही ऐसे एडजस्ट हो जाएगा। अगर हम और छोटा इलास्टिक कट करेंगे तो ये और कपड़ा ऐसे फ्रिल बन जाएगी। तो इसको भी हम अपने अकॉर्डिंग ही कट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ स्लीव्स में भी इलास्टिक लगाएँगे। तो ये भी हम अपनी स्लीव्स को यहाँ पर नाप लेंगे, जितना मतलब हमको टाइट चाहिए उसी के अकॉर्डिंग ये इलास्टिक मैंने ये कट कर लिया है। ये भी यहाँ पर ऐसे फ्रिल बना देगा। तो ये सब इलास्टिक मैंने कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हमको क्या करना है कि ये बटन्स हम खोल देंगे और इसको फ्रेंड्स हम पलट लेंगे इस टाइप से। ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने ऐसे पलट दिया है। तो फ्रेंड्स इसको मैंने पलट दिया है, ये आप देख सकते हैं, ये सीधा वाला पार्ट अंदर है और ये उल्टा वाला पार्ट है। और अब हम यहाँ शोल्डर पर से नापेंगे ये और 15 इंच पर यहाँ पर हम एक निशान लगाएँगे और इसको जो है इस टाइप से हम यहाँ पर भी एक 15 इंच पर निशान लगा लेंगे ये और इसको हम मिला देंगे, इसी पर हमारी इलास्टिक लगेगी। तो फ्रेंड्स ये निशान मैंने लगा दिया है और यही निशान पीछे तक हम पूरा लगा देंगे, आगे से पीछे तक हमारी इलास्टिक लगेगी। और ये नेक पर यहाँ पर फ्रेंड्स हमको इस तरह मोड़ करके ये पूरे नेक की सिलाई करनी होगी। और अगर हम चाहें तो पिक्को भी कर सकते हैं, तो थोड़ा सा कपड़ा सिलाई या पिक्को में हमारा चला जाएगा। तो हम सवा इंच पर यहाँ पर सवा इंच पर हम निशान लगाएंगे और इसी टाइप से ये सवा सवा इंच पर हम पूरे नेक पर निशान लगा लेंगे, क्योंकि इस पर भी जो है हमको इलास्टिक अटैच करनी है, जिससे बहुत ही प्यारा लुक आएगा और एक फ्रिल नुमा बन जाएगा। इसी तरह हम इधर भी निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स सवा सवा इंच नाप के ये मैंने निशान लगा दिया है, इसी पर हमारी इलास्टिक लगेगी। और इसी तरह इस तरफ भी पीछे की तरफ भी सवा सवा इंच नाप कर हम पूरा निशान लगा लेंगे। और स्लीव्स पर भी फ्रेंड्स हम यहाँ पर किनारे पर सवा इंच या डेढ़ इंच भी हम अपनी इच्छा मुताबिक रख सकते हैं। इस टाइप से नाप नाप कर इस पर भी फ्रेंड्स हम निशान लगा लेंगे इस टाइप से आगे से पीछे तक। और इस पर भी जो है इसको यहाँ से मोड़कर सिलने के बाद यहाँ पर हमारी इलास्टिक अटैच होगी।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये स्लीव्स पर दोनों और ये गले पर और ये कमर पर ये मैंने निशान लगा लिया है और इसी साइज़ का, इसी नाप का ये बैक पार्ट में भी ये आप देख सकते हैं, ये स्लीव्स पर, गले पर और ये यहाँ पर भी मैंने निशान लगा लिया है और अब मैं सिलाई शुरू करती हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमको क्या करना है कि ये जो पूरा गला है, ये आप देख सकते हैं आगे से पीछे तक, इसको हमको क्या करना है कि ये आप देख सकते हैं ये पीछे वाला पार्ट है और ये आगे वाला पार्ट है। तो इसको हम एक बार ऐसे और फिर एक बार ऐसे मोड़कर इस पर सिलाई चलाते जाएँगे। इसी तरह पूरे नेक पर हम सिलाई चला और अगर हम चाहें, हमारे पास अगर पिको करने की सुविधा हो फ्रेंड्स, तो हम इस पूरे नेक पर पिको भी कर सकते हैं। और ठीक उसी टाइप से ये स्लीव्स है, इस पर भी फ्रेंड्स हम एक बार ऐसे और एक बार ऐसे मोड़कर इस पर भी हम सिलाई चला देंगे और अगर चाहें तो पिको कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये गले के चारों तरफ मैंने पिको कर दिया है और इसी टाइप से ये दोनों स्लीव्स में भी मैंने पिको कर दिया है। और अब हमको क्या करना है कि ये सारे बटन्स हम बंद कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से पकड़कर जहाँ तक हमको कमर में इलास्टिक लगाना है, यहाँ तक हम इसको आपस में सिलकर ये दोनों पार्ट आपस में अटैच कर देंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से यहाँ तक सिलाई चला दी है और इसके बाद हमको फ्रेंड्स इसको उल्टा करना होगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये इलास्टिक का दोनों किनारा पकड़कर हम यहाँ दो तीन बार सिलाई चला देंगे, जिससे आप देख सकते हैं ये इस टाइप से हो जाएगा। उसके बाद हमको इसको इस तरह बराबर करना है और एक निशान इस किनारे पर और दूसरा निशान इस किनारे पर इस टाइप से हम लगा लेंगे। उसके बाद एक बार और इसको ऐसे हम मोड़ेंगे और फिर यहाँ पर भी और एक निशान यहाँ पर भी लगा लेंगे। ये चार निशान आप देख सकते हैं ये रबड़ पर लग गए हैं। उसके बाद हमको क्या करना है कि इस किनारे वाले को यहाँ पर लगाकर यहाँ से हम इलास्टिक लगाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको पिन की मदद से इस टाइप से ये आप देख सकते हैं इसको हम पिन अप कर लेंगे। दूसरा निशान जो यहाँ मैंने लगाया था इसको यहाँ से इस शोल्डर पर से एकदम किनारे यहाँ जहाँ मेरे को इलास्टिक लगानी है मैंने लाइन बना रखी है, इसको मैं यहाँ पर इसे इसको यहाँ पर पिनअप कर लूँगी। तो इस टाइप से मैंने ये दोनों पिनअप कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स एक निशान ये है और एक निशान ये है, तो इसको हम यहाँ पर ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको पिनअप कर लूँगी इस टाइप से। और ये वाला निशान जो है इसको मैं यहाँ बैक पर मिडिल पार्ट में यहाँ पर इसको मैं ऐसे पिनअप कर लूँगी और उसके बाद हमको फ्रेंड्स ये पता चलेगा कि हमको ये इलास्टिक इस टाइप से हमको खींचकर इसको इतने दूर में ही ऐसे एडजस्ट करना है जिससे हमारी फ्रिल चारों तरफ़ एक बराबर की बनेंगी। ये इलास्टिक हम इस तरह लगा लेंगे और सेम इसी तरह ये हमको यहाँ पर कमर में लगाना है तो इसको भी मैंने बीच से सिलकर अटैच कर दिया है और फिर बिल्कुल उसी तरह से इसको भी मैं ऐसे बराबर से पकड़ूँगी और एक निशान मैंने इस कॉर्नर पर लगा दिया और एक निशान यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद इसको बीच से ऐसे डबल कर लेंगे तो यहाँ पर भी हमारा मिडिल पार्ट पता चल जाएगा इस टाइप से। तो ये चार निशान लग चुके हैं और इसको फ्रेंड्स हम इसमें से नीचे से ऐसे डालेंगे, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से ये, और एक निशान बीच वाला हम यहाँ पर पिनअप कर देंगे और साइड वाला निशान ये जो दिख रहा था ये एक किनारे पर और एक साइड वाला निशान इस किनारे पर, इसको भी हम इसी टाइप से पिनअप करके तब सिलाई करेंगे। तो फ्रेंड्स ये मैंने पिनअप कर दिया है और ये पीछे तक, और अब इसी को खींच कर इस टाइप से हमको मशीन चलानी होगी। और स्लीव्स के लिए ये इलास्टिक है जो मैंने कट किया था, तो इसको भी हम इस टाइप से पकड़ेंगे और ये इसका मिडिल पार्ट निकल आया है। और इसको हम फ्रेंड्स क्या करेंगे कि ये यहाँ पर ये स्लीव्स हमारी इस टाइप से है, तो ये ऊपर यहाँ पर हम इसको पिनअप कर देंगे पिन से इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं। इसको हम इस टाइप से पिनअप कर देंगे। उसके बाद इस इलास्टिक को खींचकर यहाँ तक मशीन चला देंगे और इधर वाले को खींचकर इस टाइप से यहाँ तक मशीन चला देंगे। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं इस टाइप से ये यहाँ मैंने पिन लगाई है और ये निशान है, तो इस रबड़ को हम ऐसे खींचेंगे और ये इतना ही फैलेगा और उसके बाद फ्रेंड्स इस पर इस टाइप से हम मशीन चलाते जाएँगे। तो फ्रेंड्स ये इलास्टिक चारों तरफ यहाँ भी और स्लीव्स में भी और गले में भी ये आप देख सकते हैं इस टाइप से मैंने लगा दिया है। और ये जो है पुरानी शर्ट से कितनी प्यारी गर्ल्स टॉप बनकर रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि बनने के बाद इस टॉप का लुक आगे से पीछे तक कितना प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा कि इस ओल्ड शर्ट से कितनी प्यारी टॉप बनकर तैयार हो गई है और इसका लुक पहनने के बाद कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी शर्ट से टॉप बनाने की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।